आप लोगों को एक एक पॉइंट बताऊंगी सो अपनी वीडियो लास तक देखना है इंशालला आज में जो टापिक कर रही हूँ इंशालला यह वीडियो खतम होती है आपके सारी जो डाउट्स है वो खतम हो जाएंगे और अगर आप फॉस्टीर की स्टूएंट है तो अगर केमेस्ट्री स्टार्ट करना चाहते है तो आज से स्टार्ट करें आप डेली वीडियो अप्लोड करेंगे और आप डेली डेली तरह प्रेक्टिस करते जाए ये वीडियो देखकर प्रेक्टिस करते जाए कि वो टिस्ट सब्सक्राइब करेंगे तो यह सब चीज़े काउंट करने है तो प्रेक्टिस लाजमी आफ लोगों नहीं करना है ठीक है आप यह अगर अगर कोई बियस कर रहा है बियस केमेस्ट्री तो अगर वह चाहता है कि स्टार्ट से मैं अपनी बेस अच्छी करूंट तो वह भी यह व हमए ही देज सो लेस गेस स्टार्ट सब्सक्राइब सेख स्टे पहले में स्टाउम स्टाइक्योमेटरी की जो है इसकी डिपीशन करते हूँ यह क्या है इक साउ it is a quantitative chemistry which deals with the study of calculation based on chemical equation so chemical equation की based पर हम जो calculation करते है उसे हम stoichiometry कहते है so आगे जाके अभी हम चिप्टर की तरफ जाते है इस चिप्टर का जो हमारा first topic है वो है mole, mole and avagadro number so सबसे पहले हम mole define करते है what is mole mole is accounting unit mole क्या है mole accounting unit है अब काउंटिंग यूनिट का क्या मतलब जैसे हम कहते है न mole is accounting unit which is equal to mole is accounting unit है जो बराबर है इसके ठीक है अब मैं अब एक daily life की example देके आप लोग को समझाती हूं जब हम कहते हैं न कि यह चीज एक दर्जन है यह चीज दो दर्जन है लाइक दर्जन में एक दर्जन में कितने नंबर होते हैं एक दर्जन किसे कहते हैं आप लोग को पता है चलब मैं बताती हूं एक दर्जन कहते हैं जिसमें 12 सेमिलर तिंग हो if they contain 12 सेमिलर तिंग दिन वी कॉल एक दर्जन ओके so one more किसे कहते हैं लाइक दर्जन के तरह यह भी accounting unit है जो बराबर है इसके like एक दर्जन कहते हैं ना one dozen is equal to 12 like 12 सेमिलर तिंग होता है ना तो इसी तरह one more of anything is equal to 6.023 multiply by 10 power 23 तीके अप लोग को समझा किया more accounting unit है जो बराबर है इस number के जिस तरह हम कहते है कि एक dozen में कितनी number होते है तो उसमें 12 सेमिलर तिंग हो इस तरह अगर हम okay so one more ये number इस तरह one dozen इस नंबर के बराबर है इसी तरह मोल इसके बराबर है तो आप लोग को समझा गया more is accounting unit just like dozen dozen किसे कहते है जिसमें 12 सेमिलर तिंग होते है या अगर हम गॉस के बाद के जिसमें 12 सेमिलर तिंग होते है ठीक है तो अब हम क्या करें एक और चीज़ आप लोग को बतरो more is a very counting unit ये बात भी अप लोग याद रखियागा कि मोल जो है वो very large counting unit है ठीक है और ये हो गया 6.023 multiply by 10 report जिस तरह में कहते है न similar thing तो इसी तरह ये भी similar thing कहते है मैं उमीद करते हूँ आप लोग को ये टापिक समझ आ गया होगा कि मोल किसे कहते है अच्छा अब हम इस number के बात करते हैं ये जो number है ना ये number जो है ना अपर हम क्या कहते है इस number को हम क्या कहते है इस number को 6.023 multiply by 10 to the power 23 3.8 इसका इवगेडर नंबर अप लोगों नहीं सुना होगा 9 अब नहीं सुना है ये number जो है ये आगेडर नंबर ये रजाए जो रजाए ये नमबर जो है यह एक constant नमबर है यह जिसे हम कहते है अवगेटर नमबर ठीक है तो अब अब अवगेटर नमबर की डिपिनिशन क्या है इस रेप्रेजेंटेट बाई एन ए अब इसकी डिपिनिशन क्या है इसकी इसकी डिपिनिशन क्या है the number of particles the number of particles यह atoms भी हो सकते हैं ions भी हो सकते हैं molecule भी हो सकते हैं कर दो भी हो कर दो कर दो कर दो कर दो अप्राई्पान। अभी में आप लोग को होता है, यह नमबर जो है, यह constant number है, जिसे औरगेडरो नमबर की definition क्या है, तो औरगेडरो नमबर की definition क्या है, the number of particle, atom, molecule, atom, ions or molecule in one mole of any substance, किसी भी substance, like number of particle, like atom, ions or molecule in किसी भी substance के one mole में जो number होते है, किसी भी particle, atom या molecule की one mole में जो number होते है, किसी भी substance के, तो उसे हम कहते हैं, औरगेडरो नमबर, अब आप लोगों को समझ आ गया, mole क्या है, mole accounting unit है, जो बराबर है, अबरगेडरो नमबर की, यह अबरगेडरो नमबर है, यह अबरगेडरो नमबर के बराबर है, जिसी तरह, one dozen is equal to 12, इस तरह, one mole is equal to 6.023, multiply by 10 to the power 23, mole is a very large counting unit, और यह जो नमबर है, अबरगेडरो नमबर किसे कहते हैं, तो किसी भी सबस्टांस की one mole में जो नमबर होते हैं, उसे हम कहते हैं, अबरगेडरो नमबर, ठीक है, यह हमारा हो गया, अबरगेडरो नमबर और mole हो गया, चरव मोल के एक और डिपिनिशन करते हैं, इस अवगेडरो, अब हम इसके बात करते हैं, तो अब हम मोल इस तरह भी डिपाइडरो कर सकते हैं, क där अाम जात करते हैं, तो, अबरगेडरो नमबर सकते हैं, चरव मोल नमबराइड पर्टिक मोल इस तरह करते हैं, तो आइप लिपिनिशन करते हैं, और करते हैं, वन मॉल अपक्सीजन इस एकुल तो 6.023 एटम एटम्स ओपक्सीजन अब लोग को समझ आ गया वन मॉल अपक्सीजन ऑक्सीजन है ना एक एलेमेंट है तो यह बराबर है इसके एटम के ठीक है अब हम मैं वाटर की बात करो 1 mol of water is equal to 6.023 x 10 to the power 23 1 mol of diverse molecules of water मैंने आपलो को कह थाना की 1 mol of anything तो अभी बळावर है वाटर की बात की ये दोन तो एक दूसर से डिपरेंट है ना तो ये भी वही सेम एवगेटो नंबर जो नंबर है वो इसमें भी है चाहिए अब और एक्जामपल करते हैं आप लोगों को इसे भी पता चल जाएगा क्या करें आप वन मॉल आप ये साल्ट है ना ये भी सेमी नंबर का कांटेंट करता है अब अब लोगों को अब भी समझ आगे है मैंने आप लोगों को कहता है ना वन मॉल आप एटम वन मॉल आइन वन मॉल आप मालिकूल वन मॉल आप पारमूलः यूनोट कांटेंड एटम वगेरटर नंबर थीके अब याप लोगों को दिक्राएढ वन मॉल आप अजिए पाएं टेंटिर नंबर वन मॉल आप वाटर कांटेंडिर नंबर वन मॉल आप इनिसिएल करेंड ये साल्ट है यह water यह oxygen element है आप देखिए यह चीजे डिपरेंट है बट इसका यह जो वन मॉल अप दिस तिंग यह तिंग्स तो डिपरेंट है बट यह मॉल जस्ट सेम है सो वन मॉल वन मॉल सिमिलर है ना किसी भी चीज़ की वन मॉल कांटेंड इस नंबर मैं उम्मीद करती हूँ आप लोगो समझ आ गया होगा तो इन्शालला अभी अभी अप लोगो यह समझ आओ को है इन्शालला कल से रमजान है ना तो ज्यादा काम नहीं कर सकती पिर जब हम रमजान कготов गया आ जा गया एक फिर जहारा टाम कलस थे आज मैं आप लोगों की रिसपान्स भी देखती हूंना कि आप लोगों को समझ आ रहा है आप लोगों को आप लोगा इंट्रोस्टिट है मेरी की लेक्चरज मह तीक है बागी आप लोगों का जो भी कोई Question होना आप Comment section में मुझसे Question कर सकते हैं मैं अप लोग की हर Question, इंशाला मैं आप लोग की हर Question की answer करूँगी आप लोग की है ये आज का जो lecture है ये तोड़ा सा lecture है लेक्टन ये बहुत जरूरी है मैं उम्मिद करते हुआ आप लोगो को समझ आगया होगा इन्शालला कल हम इसी टाइम नेक्स लेक्टर जो है वो आप लोग के लिए आएगा इन्शालला कल हम करेंगे मौल कालकुलेशन करेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट है ये जब हब आप लोग आगे अगर कोई बेस क कुछ अच्छी से समझ आएगा ठीक है चले चलते हैं फिर हम नेक्स लेक्टर कल इन्शालला आएगा सो आज की लिए लाफ़िस